सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा है कि सरकार की तरफ से लोगों को दी जाने वाली मुफ्त सेवाओं के बारे में वित्त आयोग से जानकारी लें। कोर्ट ने सरकार से कहा कि वित्त आयोग से पता करें कि मुफ्त योजनाओं के लिए राज्यों को किए जाने वाले पैसे का आवंटन को रेगुलेट किया जा सकता है या नहीं। प्रधानमंत्री मोदी ने हाल में ही मुफ्त योजनाओं को रेवड़ियां कल्चर बताते हुए उसे विकास में रोड़ा बताया था। सर, अब ऐसे में बड़ा सवाल ये होता है कि रेवड़ियां माना किसे जाए, क्योंकि एक तरफ फ्री राशन भी बट रहा है और दूसरी तरफ हम उसको रेवड़ियां कल्चर भी कह रहे हैं, माना किसे जाए?
शुभम, में अच्छी बात है कि जो फ्रीबीज़ हैं या जो बजट से या सर या खजानों को को में को नुकसान पहुंचाकर जो मुफ्त चीज़ें बांटी जाती हैं, जो अंततः उन्हीं लोगों पर भारी पड़ती हैं, क्योंकि बाद में उनसे तरह तरह से टैक्स वसूल कर उसकी भरपाई की जाती है। आ, सरकारें या सरकारों के नेता जिस तरीके की घोषणाएं कर देते हैं और उसके बाद वापस में वो टैक्स पेयर्स पर आती हैं, इस पर कम से कम एक बहस तो शुरू हुई और सुप्रीम कोर्ट तक गया तक ये मामला गया है। सरकारें आमतौर पर सुनेंगी नहीं, क्योंकि लोक लुभावन दबाव हमेशा भारत की राजनीति में राजकोषीय संतुलन और राजनीतिक लोक लुभावनवाद दो एक ही सिक्के के दो अलग अलग चेहरे हैं। एक राजनेता जब रैली में होता है तो कुछ दूसरी बात बोलता है और जब वो आ, कहीं बुद्धिजीवियों के बीच बैठा होता तो दूसरी बात बोलता है। तो व्यवहारिक रूप से ये परिस्थिति हमेशा से हमें दिखाई देती है। पर सुप्रीम कोर्ट ने आज जो बात कही उसमें दो महत्वपूर्ण बातें हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक रास्ता सुझाया है कि जो फ्रीबीज हैं या जो नुकसान पहुंचाने वाली रियायतें उन पर बातचीत करने की या उन पर विचार करने की जिम्मेदारी वित्त आयोग को दिया जाए दी जाए। और एक अच्छा सुझाव है क्योंकि वित्त आयोग राज्यों और केंद्र के बीच की संस्था है और वो इस पर सुझाव दे सकता है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है शुभम कि बाकी राजनीतिक दलों से भी बात की जाए, लेकिन ये नई बहस नहीं है।
बात की जाए।
भारत की में ये बहस पिछले 15-16 साल से, खासतौर से 2005-6 के बाद से चल रही है कि भारत में दो तरीके की सब्सिडी हैं, एक मेरिट सब्सिडीज़ और एक नॉन मेरिट सब्सिडीज़। ऐसी सब्सिडीज़ जिनकी ज़रूरत है या माना जाता है कि जैसे आप गरीबों को सस्ता अनाज दे रहे हैं या एजुकेशन सस्ती कर रहे हैं या हेल्थ केयर सस्ता कर रहे हैं, इन्हें मेरिट सब्सिडीज़ में माना जाता है। और इसके अलावा बहुत सारी तमाम घोषणाएं जिसमें कि आपको सस्ती बिजली देने से लेकर लोगों को को लोन माफ़ी देना और उन्हें बहुत सारी और रियायतें, तरह तरह के लैपटॉप बांटना, मोबाइल फ़ोन बांटना और सब करते हैं। इस ये ये ऐसा बाजार है जिसमें सारे लोग इसी तरीके के, हर राज्य सरकार, हर पार्टी की सरकार आगे खड़ी रहती है। जो आकलन उस हिसाब से करीब करीब पाँच दशमलव सात फीसदी नॉन मेरिट सब्सिडीज़ हैं जीडीपी की इंडिया में, छः फीसदी के आसपास ऐसी राशि है जो जीडीपी की तुलना में ऐसी सब्सिडीज़ पर दी जाती है जिन्हें आप फ्रीबीज की कैटेगरी में डाल सकते हैं। हालांकि फ्रीबीज की कोई परिभाषा नहीं है, ये राजनीतिक रूप से प्रयोग किया जाने वाला, रेवड़ी राजनीतिक रूप से प्रयोग किए जाने वाला शब्द है। पर मेरिट और नॉन मेरिट सब्सिडीज का आकलन केंद्र सरकार के पास उपलब्ध है, इस पर शोध भी उपलब्ध है, केंद्र सरकार के अपने आंकड़ों में भी उपलब्ध है। और इसमें सबसे बड़ा और अधिकांश हिस्सा राज्य सरकारों की तरफ से दिए जाने वाले सब्सिडी कार्यक्रमों का है। यदि सरकारें इसमें कटौती कर सकती हैं और इसे कम किया जा सकता है तो कम से कम जीडीपी के चार फीसदी से पाँच फीसदी के आसपास का पैसा बचाया जा सकता है। और ये बचत समझदारी के साथ कुछ ऐसी स्कीमों में ले जाई जा सकती है जहां आप लोगों को फ्री हेल्थ केयर दे सकते हैं, जहां आपको बुजुर्गों को मुफ्त पेंशन दे सकते हैं। कुछ ऐसी बड़े सोशल सर्विस प्रोग्राम में, में लाया जा सकता है जहां भारत का वेलफेयर स्टेट या कल्याणकारी राज्य सही ढंग से से उन लोगों की मदद कर सके जिन्हें मदद की ज़रूरत है। पर सुनने में बहुत अच्छा लगता है, बौद्धिक रूप से बहस बहुत अच्छी है, पर व्यवहारिक रूप से राज्य सरकारें या राजनीतिक दल कभी इस बात के लिए तैयार नहीं होते, क्योंकि उन्हें लगता है कि चुनाव जीतने से पहले उन्हें ऐसी घोषणाएं करना ज़रूरी है।